समाजी विज्ञान की क्लास में आपका बहुत-बहुत स्वागत है बेटा अपने बेटे इसके पहले अव्वा वाला पाट का आपने अध्यन किया था तो अव्वा में आपने नदियों के बारे में पढ़ा था तो आपने सिंदू तंत्र, गंगा तंत्र, ब्रह्म पुत्रा तंत्र और कौन सी नदी कहां से निकलती है, किस नदी की मिट्टी उपजाओ होती है प्रसी योगो होती है और अपनको नदियों से अर्थ व्वस्था के लिए क्या लाब है और आपन इसके बारे में, और नदिया डियलτα कैसे बनाती है, इसके बारे में आपने अध्यान किया आज आपन इसके बाद प्रशनुत्र देखेंगे, और आप उनको प्रत्र प्रशनुत्र को देखोगे और याद करोगे तो सबसे पहने है बेटा कि सही विकल्ब चुनकर लिखिए तो सही विकल्ब के अंदर रगत आएगा बेटा कि भूमर जी निम्निकित बैसे किस राज्य में इस्थित है अब उसके बाद पहने रेकिन बेटा आप प्रस्ट जो पाठ है उस पाठ के अंदर प्रस्ट क्रमांक 18 पर एक पूछा गया है भारत में किस नदी को अव्वाह दोडी सबसे बड़ी है अतलब जो भारत देश है वहां की अव्वाह दोडी दोडी मतलब सबसे बड़ी है जो गंगा लदी है वेटा मैंने आपको बताया था आपने गंगा दीद दंत्र पढ़ा था तो जो गंगा लदी है वहां पर आप वहाह दोडी सबसे त्रोणी सबसे बड़ी है उसके बाद आप उस पार्ट पर देखिए गया ज्याद कीजिए उस पर लिखा है प्रेश्ट क्रमान 23 पर आप देखेंगे वेटा बारत का सबसे बड़ा जल प्रक्ता कोन सा है जल प्रपात कोन सा है तो वह कुचिल जल प्रपात है जो कहां है करनाटक में है कुचिकल आपसे बड़ा जल प्रपात कहां है वह है कुचिकल जल प्रपात है जो कहां पर है करनाटक राज में है उसके बाद है बेटा कि आपके पुक पर ही जो प्रश्टुत्ता ने उनमें है सही विकल्प चुनकर लिखे तो निम्डिकित में से कौन सा ब्रक्ष की साखा समान अव्वा प्रती रूप प्रणाली को दर्साता है तो उसके आपसन में बेटा अली, केंद्रा विमुग, दुर्मा क्रती और जली नुमा तो इन सब में से आपका जो ब्रप्च की साखा को समान अभवा प्रति रूप में प्रणाली कुदर साता है वो है केंद्रा भी मुग उसका आंसर है केंद्रा भी मुग फिर दूसरा है बेटा बूलर जील बूलर जील निम्निकित मैं से किस राज्य में स्थित है बूलर जील इसके बारे में बेटा पन्य पढ़ा था हाना तो ये स्थित राज्य जील है चार ऑप्सन है बेटा राजिस्थान पंजाब उत्तक प्रदेश जम्मु कस्वीर इस चारों में से पटो एक राज्य में जहां पर भूमर जील इस्था है, तो भूलर जील, भूलर जील कहां इस्थित है बेटा, जम्मु कास्वीर में इस्थित है, जो भूमर जील है, आप पताओं जम्मु कास्वीर में कई जील, लेकिन जो भूलर जील इस्थित है, कहां पर इस्थित है, वो कश्वीर में इस्थ है फिर उसके बाग है बेटा नर्वादा नदी का उद्गम कहां से हुआ है नर्वादा नदी आपको पता है मद्धिस में ही मतलब आप जबलपूर में ही नर्वादा का नाम सुनते हूं तो नर्वादा नदी का उद्गम कहां से हुआ है तो सत्पुडा से हुआ है अमरकंट भ्रह्मफिरी से या पस्चिन घाट की धान से हुआ है तो आपको बताओन पीटा नरुमदा नदी का उद्गम कहा ale जील है तो लवनी जल जहाँ पर नमक लवनी मतलब नमक जिससे नमक बनता है वेजीन कहां है तो संभार, बूलर, डल, डल जोली या उसके बाद गोविंद सागर तो यह चाह आप सुन दिये गए है पीटा उसमें सबसे पहने संभार, बूलर, डल या गोविंद सागर तो रुसामड़ीप की जो सबसे बड़ी नदी है तो नर्वदा आके पास चार आप्सन्स है नर्वदा, गोधावरी, कृष्णा या महानदी तो उसका आंसार है बेटा, सबसे प्रायदीप की सबसे बड़ी नदी है गोधावरी, कौन सी नदी है बेटा, गोधावरी नदी है जो हो प्रायदीप की सबसे बड़ी नदी है पिर है निम्डिकित में से कौन सी नदी, भ्रांस गाटी से होकर बहती है तो निम्डिकित्म से कौन सी नदी? भ्रांस गाटी से होकर बैती है तो पहला है विटा आपके पास के लीव चाल अपसंस है तो महा नदी, कृष्णा, तुंप्रभध्रा, तापी तो जो तापी नदी है वो सबसे जादा भ्रांस गाटी से होकर क्या होती है? भुजर्पी है, कौन सी गदर नदी होती है? टापी नदी होती है उसके बाद पेटा ये आपके अपसिक्टिव टाइप प्रश्ण हो गए अब पेटा एक नंबर के प्रश्णी सारे निम्निकित का सापेक्ष में उत्तर दीजिए एक या दो नंबर के प्रश्णी ये पूछे जाते हैं तो आपको पहड़ा प्रश्णी है जर्विभाजक का क्या कार्य है? उधारण सहित लिखिए तो कोई भी उचा चेत्र, मतलब जो जर्विवाह उचक होते हैं कोई भी उचा चेत्र, जैसे परवत या उच्च भूमी तो पड़ोसी अव्वाह, अतलब जो आप उचे इस्थान पर देखेगा ये सबसे ज़्यादा आपको हिमालय के उसमें होंगे तो ये उचे चेत्रों में परवती और उच्च भूमी दो पड़ोसी अव्वाह द्रोनी एक दूसरे से अलग, पताब एक नदी है, दो भागों मैंसे एक दूसरे से अलग करती है उसे अव्वाह कहते हैं, और ये पस्चिन घाट, जल्विभाजक का एक उभाहन है आप मालने चे एक नदी बहते हुए आ रही है, उसके बाद दो खागों में बढ़ते हैं एक दूसरे को अलग-अलग करती है, उसे क्या कहते हैं, उसे अव्वाह कहते हैं तब सबसे पहले इसका पॉस्चन ये होगा फिर है भारत में भारत में सबसे बिसाल नदी द्रौणी कौन सी है? तब सबसे भारत की जो सबसे साल द्रौणी नदी कौन सी है? वो है गंगा नदी गंगा नदी पर द्रौणी जो है वगया कैसी है? बहुत बिशाल है फिर उसके बार में वेटा आपका दूसरा प्रश्न होगा कि सिंदु एवं गंगा नदी कहां से निकलती है अपला जो गंगा के दो प्रमुक धाराओं के नाम लेखिए कहां से एक दूसरे से मिलकर गंगा नदी का इनमार करती है तो आपको बताऊं गंगा नदी की दो मुख नदियां अलक नंदा और भागी रधी गंगा वो अलक नंदा और भागी रधी दो नदियां है इनकी जो ये गंगा नदी की दो प्रमुख धाराएं है इनका बेट बहुत तेजी बिटेगावी गंगा नदी सबसे तेज भेने व और लंबी धारा होने के बावजूद तिपद के छेत्रों में ब्रह्म भुत्रा तब आपको नेक्स कॉश्चन है लंबी धारा होने के बावजूद तिपद के छेत्रों में ब्रह्म भुत्रा में कम गाल या सिर्ट क्यों है नभी पेटा के साथ जो भेंती हुई राज़ए तिबबत के एक सीत और शुष्ट छेत्र, तिबबत जो है वहाँ पर सीत ठेलट भी जादा है, वहाँ का छेत्र कैसा है शुष्ट है, इसलिए लंभी धारा होने के बावजूत भी तिबबत के छेत्रों में ब्रहम पुत्र, मतला, वहाँ किसे ब्रहम पुत्र में कम सिल्ट है, तो वहाँ पर कौन सी नदी है बेटा, जो तिबबत से निकली होई है, ब्रहम पुत्र, फिल कौन सी दो प्रायदीब नदीयां गर्थ से होकर बहती है, जो समुद्र में प्रवेस करने से पहले, किसी प्रकार की आक्ति का निर्मान करती है, मतलब जो दो नदीयां है, वह कौन सी है, जो दो प्रायदीब नदीयां जो गर्थ से होकर बहती है, वह कौन कौन सी है, नर्वदा और तापी नदी, ये दो नदी है, जो समुद्र में प्रवेस करने से पहले, पर इसकी बात है, नदीयों और जीलों की आ उत्पादन के लिए उपयोगी होती है जो रद्या होती है वो प्रयाजन और जल में दुख उत्पादन के लिए क्या होती है उपयोगी होती है और ये सिचाई और नौस अंचालन में भी क्या होती है सहायत होती है संबार जीनों को जल का प्रयोग करते हैं आपन नमक का निर्मान करते हैं और जीनों में जीनों से क्या प्रापत हो तब जीनों में प्रयाटन उद्ध्योगों को बढ़ावा देते हैं तो ये बिटा नदियों का महत्व हो गया और ये जीनों का महत्व हो गया तो पड़ाइडन को क्या करता है बढ़ावा देता है उससे मंदन के साधन है और इनका प्रयोय जल विद्धुत के कुछ पादन के लिए भी किया जा सकता है उसके पाद प्रिटुत्री पृष्ण में आप आएंगे नीचे भालत की कुछ जीलों के नाम दिये गये है जिसे मानाव निर्मित वर्गों में क्या किया उसको बाढ़ता है तो सबसे पहले है पेटा बूलर जील तो प्राकितिक जील में बूलर जील मत्रां जो प्राकितिक ने उनमें कौन कौन सी जील हैं बूल अक्तर आपको फीलहों के नाम इखिसने में को जो ऄалистर दौरा निर्मित वह बूलर 2 के बाद हो गया बंजी कि एक पूर कश्मी मरche की नगी ताल हो गया और मैं से बाद हो गया बीस ताल हो गया और चिलका जील और पुलीकट संबार ये सब आपकी क्या हो गई? बारणप ये सब क्या हो गई? आपकी बारापानी और लोकताब जो हैं आपकी ये क्या है बेटा? प्राकतिक जीले कौन・कौन सी जीले है? प्राकतिक जीले और मानव निर्मत छीलों में आएगा गोविंद सागर, हीरा कुंद, राणा प्रताप सागर, नागर्जुन सागर और विनाज सागर ये सब क्या हो गए बेटा ये मानव निर्मत हैं और ये जो है आपकी बूलार, डर, नैनिताल, वीनताल, संभार, चिलका झीले आपको प्राक्तिक द्वारा मता है, जो प्राक्तिक से अपनको निर्मित हैं, जो आपन प्राक्तिक सौंदर के साथ आपको देशने को मिरती हैं फिर प्राइदी पठार के पूर्व में मतलब हिमालय और प्राइदी नदियों में अंतर तो जो हिमालय की नदिया है हिमालय से उत्पत्ति पस्चमी खायत के उत्पत्ति यह हिमालय नदी है जो हिमालय से निकली हुई है और यह नदिया कैसी होती है बारामासी नदिया होती ह और ये नदिया कैसी होती है हिमाले की नदिया जो होती है आपर इन नदियों में वर्ष भर साथ साथ उचे पर्वत में जो वर्ष होती है पिगलती रहती है जिससे इसमें वर्ष भर क्या रहता है पानी में हमेशा पानी से प्रावत होती है और प्रायदीप नदियों में पस ये नदियां सिर्फ बर्शा पर आधारी तो अगर आधिन बर्शा हो इते नदियों छल चला कर बर जाएंगी पुफान पर जाएंगी और सुखे मौसम में ये नदियों का जल कैसा हो जाएगा घड़ जाएगा और छोटी छोटी धाराओं में क्या करने लगेंगे बहने लगेंगे लेकिन हिमालय की नदियों में वर्स भर पानी आता है और कभी उनमें पानी कम नहीं होता क्योंकि उसमें जो बर्स होती है पिदल पिदल कर बहती हो और हमेशा 12 मेने उसमें पानी होता है तो ये हिमालय की नदियों और प्रायन दीप नदियों में क्या हो गया पेटा अनुतर हो गया उसके बाद है पेटा पूर्वी की ओर बहने वाली नदिया और पस्चिन की ओर बहने वाली नदियों में अनुतर तो पूर्वी की ओर जो नधिया बैती है, तो पूर्वी की ओर बैती है, महा नदी, गोदावरी, कृष्टा, कावेरी, यह सब नधिया जो होती है, वह कैसी होती है? पूर्वी की ओर बहने वाली नदियां होती है तो कृष्टा हो गई, कावेडी हो गई, यह सब क्या है? यह प्रमुख नदियां है, जो पूर्वी की ओर बहती है और पस्चिन की ओर जो नदिया बहती है, वो है नर्वदा और तापी नदिया कि यह कैसी नदी यह पस्चे की इओ क्या हो बहती है । बहती और अरब सागर की तरफ बहती हैं और चादा मात्परा सो पूर्व02 की providers क्या बहती है। घान या संभान करती है और इस पर क्या करती है वो डेलिटा का भी निर्मान करती है और ये ज़्यादा सहायद नदिया है उसके बाद है ये कम मात्रा में राज और संभान करती है और ज्वार नन्द मुख का भी निर्मान करती है जो पस्चिन की ओर नहरा नदिया है और पूर्वी की ओर नदिया जो सहायत मद्या होती है और जो पस्चिन की और जो नदिया बहती है तो ये पूर्वी की और बहने वाली और पस्चिन की और रहने वाली नदियों की नदियों में क्या था अंदर था अब आप देखेंगे किस देश की अर्थववस्था के लिए नदियों का होना महत्पून है किसी देश की अर्थ ववस्था के लिए नदिया इसलिए महत्पून है क्योंकि इनका जल्म प्राक्तिक संसाधन और इसलिए मानवी किरियाओं के लिए क्या है आवशक है आपने सुना होगा जल के जीवन तो नदियों का जल का प्रयोग घरेलू पतला नदियों का प्रयोग अगरेलू और उध्यों इथा क्रशी के लिए भी गिया जाता है आप देखिएगा जो नदियों के तपीवर्धि राकिर होते हैं वहां के उप्जमिटी बहुत प्रयोग किया जाता है तो इसका प्रयोग जल विद्दुत उत्पादन के लिए किया जाता है जो नग्यां होती है उनका जल विद्दुत से क्या किया जाता है उत्पादन के लिए अती महत्पूर्ण है फिर इनका प्रयोग नौस अंचानन परिवाहन के लिए भी किया जाता फिर ये मशली पालन जैसे उद्ध्योग के लिए भी सहायख होती है तो किसी देश की आर्थिववस्था के लिए नदी इतने रूप से क्या है सबसे महत्पून है जो आर्थिववस्था के संचारन के लिए अर्थी महत्पून है और बच्चो इस सारे कोश्चन आसर आप कॉपी में लिखोगे और याद करो ये परिच्छा के द्रस्टी से आपके लिए सभी प्रतब एक नमबर, दो नमबर और तीन नमबर दिवन दात्मक, दीर खुत्री सब आपके इस में मिक्स हैं आप इनको याद करोगे और कॉपी विली धन्यवार बच्चो